Guys E learning with Heena ma'am channel पर आप सबका स्वागत है। आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो हमारा है रुधिर, यानी रुधिर परिवहन तंत्र, यानी रुधिर का पूरा सिस्टम पढ़ेंगे। रुधिर हमारी बॉडी में कहाँ किस तरह है, मगर हमारा एक जो रहता है वो ये रहता है कि एमसीक्यू टाइप पढ़ेंगे, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चनों में पढ़ेंगे हम टॉपिक का। जो भी कंटेंट होता है उस पर जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो एक ही तरह से बन सकते हैं, यानी घुमाकर भी बने तो वही तरीका होगा। तो यहाँ पे हमने कम समय होने के कारण क्या रखा गया, केवल हमने एमसीक्यू क्वेश्चन रखे हैं, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चनों को लिया है जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखिए, रक्त होता है, इसमें पूछा गया है रक्त होता है, तो रक्त आपका क्या है, एक सजीवी ऊतक है, यानी एक संयोगी ऊतक है। तो इसमें देख लेते हैं रक्त क्या है, एक संयोगी संयोजी ऊतक है। रक्त वाहिनियों में प्रभावित होने वाला यह गाढ़ा एवं चिपचिपा लाल रंग का द्रव्य द्रव्य एक जीवित ऊतक है। बस याद क्या रखना है, एक जीवित ऊतक है। नेक्स्ट चलते हैं दूसरा क्वेश्चन आपका, रुधिर वर्णिकाओं वर्णिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें कुछ कूट दी गई हैं, उनसे हमें सही उत्तर का चयन करना है। तो इसमें पहला, इसमें लोहा होता है, बिल्कुल सही है। यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि रुधिर आपकी वर्णिकाएं पूछा है तो ये क्या करता है, ये रुधिर को लाल रंग प्रदान करता है। नेक्स्ट देखिए, यह कुछ रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करता है, ये गलत है। यहाँ देखिए, यह रक्त को ऑक्सीजन का वाहक है, यानी रक्त में ऑक्सीजन का वाहक कौन है, आपका रुधिर कणिकाएं, तो ये भी राइट सही है। तो यहाँ पे जो कूट बनेगी वो बने बनेगी सी, यानी एक दो चार। नेक्स्ट देखते हैं, आपका है रुद्राणु रुधिर का चालीस प्रतिशत भाग होता है। ठीक है, जो अभी हमने पढ़ा वो कितना प्रतिशत भाग होता है, चालीस प्रतिशत भाग होता है। यह रुधिर को कोशिकीय भाग है। रुद्राणु की नब्बे प्रतिशत लाल लाल रक्त कणिकाएं होती हैं। यह केवल केशुर आपकी है कशेरु प्राणियों में ही पाई जाती हैं। बस एक बात याद रखनी है कि ये किसमें पाई जाती हैं, कशेरु प्राणियों में पाई जाती हैं। लाल रुधिर कणिकाओं में हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन पाई जाती है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन होता है। इसमें है, है आपका हेमस यानी लोहा पाया जाता है जो इसे लाल रंग प्रदान करता है। रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करने का कार्य किसका है, आपका श्वेत रक्त कणिकाओं का है। किसका है, आपका डब्ल्यूबीसी का। तो श्वेत रक्त कणिकाएं क्या करती हैं, रोगों के प्रति रक्षा प्रदान करती हैं। इन्हें क्या कहा जाता है, वीर सिपाही। जो सीमा पर खड़े होते हैं वो कौन होते हैं, हमारे वीर सिपाही। तो इसी तरह हमारे शरीर में श्वेत रक्त कणिकाएं खड़ी होती हैं जो रोगों से लड़ती हैं, तो इसलिए हमें इन्हें क्या कहा जाता है, वीर सिपाही की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, याद रखना श्वेत रक्त कणिकाओं को। नेक्स्ट देखिए, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है। तो आप सबको पता है कि जो शरीर है उसमें हीमोग्लोबिन के अगर कार्य की बात की जाए तो वो होता है ऑक्सीजन का परिवहन।
ठीक है, ये इसका सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है जो कि मानव रक्त में पाया जाता है तथा इसके रासायनिक संयोजकों में ग्लोबिन नामक प्रोटीन हीम नामक लाल रंग के पदार्थ से जुड़ी रहती है। रुधिर के लाल रंग हिम के कारण ही क्या होता है, हिम वलय यानी रिंग बनती है, केंद्रीय भाग लोहा का होता है। यह सामान्य व्यक्ति में हीमोग्लोबिन की औसतन मात्रा कितनी होती है हमारी? पंद्रह ग्राम। किसमें? सौ आपका मिलीलीटर में कितनी होती है? पंद्रह ग्राम आपका हीमोग्लोबिन पाया जाता है। यानी आपका क्या हो, सौ मिली लीटर किसी के शरीर से हमने क्या निकाला, ब्लड निकाला, तो उसमें कितनी ग्राम क्या होगा, हीमोग्लोबिन होगा, तो वो होगा पंद्रह ग्राम पाया जाता है। तथा यह शरीर में गैसों के परिवहन के लिए परिवहन का कार्य करता है। तो आपका पता ही है, परिवहन मन कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आपके परिवहन मंत्री कौन है, तो आपको पता ही है। तो परिवहन यानी यात्रा कराता है किसकी, ब्लड की पूरे शरीर में। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। किस प्राणी के जीव द्रव्य में हीमोग्लोबिन का विलय होता है? ठीक है, तो कौन सा प्राणी है इसमें से जिसके शरीर में क्या होता है, हीमोग्लोबिन विलय हो जाता है, यानी नजर नहीं आता। तो आपका यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पे जो रहेगा केंचुआ। ठीक है, इसके शरीर में क्या होता है, हीमोग्लोबिन विलय हो जाता है। केंचुआ यानी अर्थवार्म एक आपका एनिलिड, आपका क्या है वो एनिलिड प्राणी है। ठीक है, जिसमें हीमोग्लोबिन प्लाज्मा में घुल घुला होता है, जबकि अन्य कशेरुकाओं में यह प्रोटीन लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है। केंचुए की आपकी रुद्राणु रक्त रंगहीन तथा केंद्रमय होते हैं और इस तंतु में क्या होता है, परिसंचरण तंत्र बंद प्रकार का होता है। ये याद रखना, जो परिसंचरण तंत्र है जो हम लोगों के में होता है वो कहाँ होता है, यहाँ पे बंद प्रकार का होता है। नेक्स्ट चलते हैं, लाल रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? ये बहुत पूछा जाए कुछ क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो किसके कारण होता है, तो आप सबको पता ही है, वो हमारा हीमोग्लोबिन के कारण होता है। रुधिर में लाल रंग, लाल आपकी है लाल रक्त कणिकाएं यानी आरबीसी का रंग लाल इनमें हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन के ऑक्सीजन से संयुक्त होने के कारण होता है। लाल रुधिर कणिकाओं को आपको आपका है एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। ठीक है, उनको क्या कहते हैं, वीर सिपाही डब्ल्यूबीसी को, और जबकि आरबीसी को क्या कहते हैं हम, क्या कहते हैं आपका है एरिथ्रोसाइट्स, याद रखना एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं, जो कि सिर्फ क्या करती है, कशेरु कशेरुकियों के रुधिर में होते हैं। मनुष्य में यह केंद्रक विहीन तथा उनकी औसतन संख्या पुरुषों में कितनी है, चौवन है, स्त्रियों में कितनी है, फोर्टी एट है, यानी अट्ठावन है। लाख प्रति आपकी क्यूबिन मिमी होती है। ठीक है, शरीर में यह गैसों के परिवहन का कार्य करती है। ये भी क्या करती है, शरीर में गैसों के परिवहन का कार्य करती है आरबीसी।
नेक्स्ट चलते हैं, रक्त शरीर में क्या कार्य करता है? तो जो रक्त है ये बहुत बार पूछा जा चुका है। तो शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है। जब तो किसी व्यक्ति का क्या हो, शरीर से रक्त बह जाए तो उसकी मौत हो जाती है। सारे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाता है। रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है जो रक्त वाहिनियों के अंदर विहीन अंगों में लगातार बहता रहता है। लाल रक्त कणिकाएँ रक्त का एक महत्वपूर्ण घटक हैं जो फेफड़ों से ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन शरीर के अन्य भागों में ले जाने के लिए जिम्मेदार होती हैं। तो ये किससे जिम्मेदार होती हैं? ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन के अन्य भागों में ले जाने के लिए जिम्मेदार होती हैं फेफड़ों से। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप ये बहुत पूछा जाता है। आपका स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप आपका सिस्टोलिक या डायस्टोलिक होता है। तो आपका जो दोनों पूछे इसमें लो आपका सामान्य कितना होता है और सामान्य से कम कितना होता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पे जो कि क्योंकि स्वस्थ व्यक्ति का पूछा गया है तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है 120 से 80। क्या है यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर है वो हमारा 120 से 80, ठीक है, 120 मिमी व 80 मिमी। तो यानी आपका सिस्टोलिक कितना है 120 है, जबकि डायस्टोलिक कितना है 80 मिमी है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, और मनुष्य का औसतन रक्तचाप 120 से 80 होता है, ठीक है। धमनियों में रक्त दाब दो अवस्थाएँ होती हैं, पहले को संकुचन दाब यानी सिस्टोलिक प्रेशर तथा आपका दूसरे का प्रसारण दाब यानी आपका है डिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, प्रोसेस आपका है प्रेशर्स कहते हैं, ठीक है। सामान्य तौर पर आपका आपका है होता है यहाँ पे क्या है, सामान्य तौर पर क्या होता है, प्रकुंचन दाब जो होता है वो 180 मिमी एच जी तथा प्रसारण दाब जो होता है वो 80 मिमी मिली एच जी होता है। रक्तचाप को डॉक्टर क्या करते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर द्वारा द्वारा मापते हैं। जो देखा होगा आपने क्या करते हैं, उसमें हवा सी बढ़ते जाते हैं और बाजू क्या होती है, पिचकती जाती है। और एक सामने वो होता है आपका, जैसे आपकी तराजू होती है या आपकी जो तौल करने की मशीन होती है उसकी तरह, उसमें वो क्या करता है, आपकी प्रेशर को दिखाता है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न उपकरणों में से किसको रक्तचाप नापने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो वह हमारा है आपका है आपका सिफको आपका सिग्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट चलते हैं, किसी व्यक्ति का रक्तचाप 140 एम एम जी एच है तो इस उल्लेख में जी एस से तात्पर्य है, तो वो हमारा जी एस होता है मरकरी से। जी एस किसको रिप्रेजेंट करता है, मरकरी को। मनुष्य का औसतन रक्तचाप 120 से अस्सी होता है। जब कोई डॉक्टर हमारा रक्तचाप नापता है तो वो वायुमंडलीय दाब के सापेक्ष होता है। यदि किसी व्यक्ति का रक्तचाप 140 mmHg है तो उसमें GH का तात्पर्य रासायनिक तत्व यानी मरकरी अर्थात पारे से है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, मरकरी या पारे को आपका रिप्रेजेंट करता है GH। Next चलते हैं, जब व्यक्ति, जब एक व्यक्ति वृद्ध होता जाता है तो सामान्यतः उसका रक्तचाप, तो याद रखिएगा उसका सामान्यतः रक्तचाप क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है। तो देखते हैं उम्र के बढ़ने के साथ साथ मानव में रक्तचाप बढ़ जाता है। सामान्य रक्तचाप आपका यानी एम एम पी यानी आपका ब्लड प्रेशर ऐसे तो 120 से 80 होता है, किंतु इसमें इससे अधिक होने पर उच्च रक्तचाप यानी हायर ब्लड प्रेशर, जबकि 120 से 80 से कम होने पर क्या होता है कि निम्न रक्तचाप यानी लोअर ब्लड प्रेशर हो जाता है। रक्तदाब को हम क्या करते हैं, सिर्फ आपका सिग्मो मैनोमीटर में नापते हैं या नामक यंत्र से मापते हैं। तो I hope आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो एक ही प्रयास करिए कि आप हंड्रेड प्लस पहुंचिए, क्योंकि यही हमारी आपसे बस एक ही है कि हंड्रेड प्लस हंड्रेड प्लस, क्योंकि अभी हमने प्रैक्टिस सेट की तैयारी कर ली है जो पंद्रह दिन तक आपके बीच रहेंगे, यानी जब तक एग्जाम नहीं हो जाता। अगर हमारा होम साइंस का जो हमारा एग्जाम है वो अगर आठ को होता है तो हमारा प्रैक्टिस सेट सात तक आएगा, अगर सात को होता है तो हमारा प्रैक्टिस सेट छः तक सारे प्रैक्टिस सेट करा दिए जाएंगे जितने भी कराने हैं। लगभग एक प्रैक्टिस सेट रोज़ दिया जाएगा, क्योंकि प्रैक्टिस सेट के साथ आपको क्या मिलेगी इस बार उसकी डिटेल भी मिलेगी क्वेश्चन की, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन घुमा कर रख दिया जाए, मगर हाँ याद रखिएगा कि हाँ तीस परसेंट तक आपको प्रैक्टिस सेट से ही दे दिया जाएगा। तो ज़्यादा नहीं कहेंगे, जो एग्जाम आएगा फिर एग्जाम बताएगा कि कितने परसेंट आपको प्रैक्टिस सेट्स ने दिया, मगर हाँ कुछ तो देकर जाएगा ये निश्चित है। तो आप प्रैक्टिस सेट देख लीजिएगा, अगर कभी भी दिन में चौबीस घंटे में आप प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं या फिर इकट्ठा पूरे प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं, जैसा आपको आपका समय हो या जैसी आपको आवश्यकता हो या जैसा आपको लगे। मगर आपको एक ही चीज़ याद रखनी है, वो हमारा है क्या कि आपको क्या देना है, तो वो हमारा हंड्रेड प्लस आपको देना है, क्योंकि हर के भी एक ही चीज़ चाहिए, वो है हमारा हंड्रेड प्लस। तो I hope अपना ध्यान रखिएगा। टेक केयर एंड जय हिंद, जय भारत।